लक्ष्मी का वाहन कहे जाने वाले उल्लुओं पर खतरे के बादल मंडराने लगे हैं। आपको बता दें कि दिवाली के त्योहार पर तंत्र मंत्र के सिद्धि के लिए उल्लू की बलि के चलते उल्लू का शिकार लखीमपुर खीरी इंडो नेपाल से सटे दुधवा नेशनल पार्क के जंगलों में बढ़ता दिखाई दे रहा है। जंगलों से शिकार कर विलुप्त हो चुके नाना प्रकार के उल्लुओं को महानगरों में अच्छी कीमतों में बेचकर शिकारी इनका शिकार करते हैं। इतना ही नहीं, अंधविश्वास में लोगों का सोचना यह भी है कि तंत्र मंत्र की सिद्धि प्राप्त कर उल्लू की बलि चढ़ाने से धन की प्राप्ति होती है। यह दावा हमारा चैनल नहीं करता, बल्कि दिवाली पर उल्लुओं के बढ़ते शिकार से प्रतीत होता है, वही आपको दिखाया जा रहा है। वही आपको यह भी बता दें कि दुधवा के घने जंगलों में शिकारियों के चलते पेट्रोलिंग बढ़ा दी गई है और दुधवा को अलर्ट मोड पर भी रखा गया है। हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी दिवाली के त्योहार पर पार्क प्रशासन अलर्ट नजर आ रहे हैं। यदि बात की जाए दुधवा के पार्क प्रशासन की, तो दुधवा के वन संरक्षण संजय पाठक भी अंधविश्वास को लेकर उल्लुओं की जान पर खतरे की बात कर रहे हैं।
दीपावली के आसपास का जो समय है, इसमें लोग ऐसी मान्यता रखते हैं कि लक्ष्मी जी का पर्व है ये। लक्ष्मी जी के आने के लिए जो तरह तरह के उपाय करते हैं, जो तंत्र मंत्र सिद्धि करते हैं, तो उल्लू को जो मिथोलॉजी है, हिंदू मिथक है, उसमें उल्लू को लक्ष्मी जी का वाहन माना जाता है। तो ये मान के चलते हैं कि लक्ष्मी जी उस वाहन पर चढ़ के आएंगी और यदि वो तंत्र मंत्र सिद्धि के तहत ये उल्लू की बलि दे देंगे तो उनको धन की प्राप्ति होगी। तो जो ये सरासर अंधविश्वास है। आप समझिए कि जो जिस गॉडेस को आप अपने यहाँ बुला रहे हैं, जिन देवता को, देवी को आप अपने घर बुलाना चाहते हैं, आपने यदि उनके वाहन को ही समाप्त कर दिया तो क्यों आएंगी आपके वहाँ, किस चीज़ पर चढ़ के आएंगी? तो ये पूरी तरीके से अंधविश्वास है और इस अंधविश्वास को रोकने की ज़रूरत है। मैं आपके माध्यम से लोगों से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि ऐसे लोगों के झांसे में कतई ना आए और कोई यदि ऐसा करता दिखता है, कहीं से उनको ये सूचना मिलती है, तो तत्काल जो स्थानीय वन चौकी है उस पर वन विभाग के किसी भी अधिकारी कर्मचारी को इसकी सूचना दें और वैसे लोगों को पकड़वाने में प्रशासन की मदद करें, जिससे कि ऐसी घटनाओं पर विराम लग सके।
लखीमपुर खीरी से फारूक हुसैन की रिपोर्ट।